नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल AddaJobs में, जहां आपको मिलता है जॉब नोटिफिकेशन, फॉर्म फिलिंग और आंसर की से रिलेटेड लेटेस्ट से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन। आज मैं आपको तेलंगाना हाई कोर्ट ने जो सिविल जज पद की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाली है उसके बारे में बताने वाला हूं। आज मैं आपको इस नोटिफिकेशन से related vacancy, educational qualification, age limit, fees, salary, important date और एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड सारे डिटेल्स बताऊंगा। आगे हम वैकेंसी की बात करें तो तेलंगाना हाई कोर्ट में सिविल जज का टोटल 87 पोस्ट है और अगर आपको इस पोस्ट की डिटेल्ड मैट्रिक्स देखनी है तो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आगे हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट लॉ ग्रेजुएट हो मान्यता प्राप्त संस्था से और आपके पास 3 साल का वर्क एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। आगे हम एज लिमिट की बात करें तो आपकी उम्र 1 जुलाई 2020 को बेस मानकर काउंट होगी और आपकी उम्र 25 से 35 साल के बीच होनी चाहिए। रिजर्व कैटेगरी को यहाँ पर उपयुक्त एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, जिसकी डिटेल्स जानने के लिए आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आगे हम फीस की बात करें तो एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए फीस 500 रुपये और बाकी कैंडिडेट के लिए फीस 1000 रुपये है, जो कि आपको ऑनलाइन पे करना है। आगे हम सैलरी की बात करें तो आपका पे स्केल यहाँ पर 27,700 रुपये से 44,770 रुपये के बीच होगी। आगे हम इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो फॉर्म फिलअप होगा आपका 13 मार्च 2020 से 13 अप्रैल 2020 के बीच। फीस पेमेंट होगा आपका 13 मार्च 2020 से 13 अप्रैल 2020 के बीच। स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं आप 23 अप्रैल 2020 को और स्क्रीनिंग टेस्ट होगा आपका 3 मई 2020 को। आगे हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर computer based screening exam, written exam और वाइवा टेस्ट होगा। कंप्यूटर बेस्ड स्क्रीनिंग एग्जाम में 100 MCQ होगा 100 मार्क्स का। इसके लिए आपको 2 घंटे का समय मिलेगा और इसका मार्क्स फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ेगा। जो कैंडिडेट स्क्रीनिंग एग्जाम क्लियर करेंगे उनका रिटन एग्जाम होगा, जिसमें कि आपका 3 पेपर होगा, जिसमें पेपर 1 सिविल लॉ का होगा, पेपर 2 क्रिमिनल लॉ का होगा और पेपर 3 इंग्लिश ट्रांसलेशन का होगा। सभी पेपर यहाँ पर 100-100 मार्क्स का होगा और इसके लिए आपको 3-3 घंटे का समय मिलेगा। पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 की ज़्यादा जानकारी आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी चेक कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है।
और आगे जो कैंडिडेट रिटन एग्जाम क्लियर करेंगे उनका वाइवा टेस्ट होगा। वाइवा टेस्ट की ज़्यादा जानकारी आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में भी चेक कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो दोस्तों, आपका हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपका इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे संपर्क कर सकते हैं। ऐसे ही जॉब नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल AddaJobs को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।